नमस्कार, मैं विराट कोडी, आज आपसे एक भारतिये खिलाडी के तौर पे नहीं, पर एक भारतिये नागरिक के तौर पे बात कर रहा हूं, जो कुछ मैंने पिछले कुछ दिनों में देखा, लोगों की भीड, सडकों पे, जुन में घुमते लोग, कर्फ्यू का पालन ना करना, यह सब देखके मुझे ऐसा लगा कि हम इस लड़ाई को बहुत ही साधारन तरीके से देख रहे हैं, और यह लड़ाई उतनी साधारन नहीं है, जितनी हम लोगों को दिखती है, हम लोगों को महसूस होती है, तो मेरी सबसे यही एक रिक्वेस्ट है आज, कि प्लीज, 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 सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, उसको फॉलो करें, जो भी सरकार ने हमको डिरेक्टिव्स दिये हैं, जो भी चीज़ें करने को दिये हैं, उसको प्लीज, प्लीज, बहुत इमानदारी से, पूरी इमानदारी से फॉलो करें, यह सोचें कि अगर आ परवाई की वज़े से तो आपको कैसा महसूस होगा तो प्लीज हमारी सरकार हमारे मेडिकल एक्सपर्ट बहुत मेहनत कर रहे हैं इस समय पे इस चीज के लिए और ये चीज तभी सक्सेस्पुल हो पाएगी जब हम लोग भारतिय नागरिक होके अपनी जिम्मेदारी पूरी निभाएं मस्ती मजाद करने के लिए रोडों पे निकलना इस महौल का फाइदा उठाना मेरी नजर में अपने देश से इमानदारी नहीं है तो अभी मैं आप लोगों के साथ मिलकर ये चीज ठीक होने देखना चाहता हूं और मैं आप लोगों से बिंती करता हूं कि प्ली करते हैं